इस पाँच शे दिन से यहां पर पिछले अपते भी दो तीन दिन लगा के कि दो दिन का गैप चले के पंजाब फिर हम तीन दिन से यहां पर यह जैमर तीन दिन पहले नहीं था यहां पर अब इसका एक ही मकसद हो सकता है कि यह जो यहां पे लोग हैं जो किसानों की मदद में आते हैं किसानों के अंदोलन को मजबूत करने के लिए आया है अचाए डॉक्टर पेशे के लोग हैं या कोई और एंजियोज हैं उनकी बात जो वो कर रहे हैं वो अवान तक ना पहुंच है इनका जो दुख जर्द है जिस हालात में किसान यहां रात में ठंडी में मच्चर में यह बिमारियों में और तरह तरह की दिक्तों में जो रह रहे हैं 24 गंटे यहां पे अपने अंदोलन के कारण उनकी सही बातें जो है ना वो देश के अवाम के नजर में ना आए यह जैमर लगा इंटरनेट नहीं चलता मुबाइल नहीं चलता है टेलीफून नहीं चलता कुछ नहीं चल रहा है यहां से ना लाइव हो सकते हैं आप इंटरनेट को डाउनलोड करने में यहां कोई 1G, 2G, 3G, 4G कुछ भी नहीं सब जैमर के दरूम मादियम से बंद कर रहे हैं यह एक अजाद मुलक में एक नागरिक के अधिकारों का हनन है यह ऐसा नहीं हो सकता है सरकार नहीं कर सकती किसी भी तर यह कूछ नागरिक नहीं है यह इसी भारे देश के बसिंदे है अन दाता है अगर यह अनकले में नहीं अघर के अखाएगा उनको दुख़ी करेंगे तो काएंगे कि यह महीने दो महीने बार भंडार खतम हो जाएंगे सब मर जाएंगे ऐसे अरे उनकी बात तो सुनिया इतनी जिद किस लिए यह को मामा फुपड का खेल थोड़ो है अरे देश के नागरिकों का है देश का सवाल है आप तो क्यों लग रहे कि सरकार क्यों रोक लगा रही इत सब्सक्राइब के उपर नजाज कब्जा होता है यह जैसे है मैं थोड़ा हट के दरूर बोल रहा हूं पर यही सच ही है अवाम नहीं बोलेगा मैं एक इंट्रेक्ट्ट्यल हूं एक पड़ा लिखा वेक्ट्व मैं सब समझता हूं तो आज हम डॉक्टरी पेशे की बात करे गया ने तो बहुत कुछ ऐसा देश में वो कुछ हो रहा है जो नहीं होना चाहिए एक आदमी की जिद के आगए आप लाखों लोगों की जान के दुश्मन बने हुए हैं क्यों होने हुए हमने क्या भी गड़ा है क्योंके किसान ने आनुक आया वह हल जोता है वो रात दिन मेहनत करता है वो अपने बच्चों को छोड़ता है परिवार को छोड़ता है और देश के जो दूसरे नागरिकों के बारे में सोचता है इसलिए जैमर इसलिए खड़ा को हुआ हुआ है कि किसानों की बात जो है देश के अवाम को ना पता चले यह इसलिए सब को रहा है हैं हमें भी पता है मैं भी किसान का बेटा हूँ हम हमें भी पता बात ही नहीं करना चाहते और बात करने से पहले आपका स्थिती बना देते हैं ऐसी किसान बात ना कर पाए यह कंडिशन होगी यह कंडिशन अपने नागरिकों के साथ आप कूरिया के नागरिक थोड़ा है पा पाना वह आपको चुना इसलिए गया है कि आप नागनिकों की भाद सुने और खास करके इस वक्त आपशानों की बात सुने हैं क्यों ने यहां गरीबी है अनपड़ता है वो हर तरह का कोई फेसिलिटी नहीं है हमें अपने ही साफ से चलाइए अब अमेरिका को देखकर यहां लागू मत करें वो नहीं है वहां किसानी भी खत्म हो रही है तो वहां भी उनका टार्गेट यही कर पांच-छे परसंट पर आ जाए और किसान एक मिजदूर बन जाए यह दोबारा से मज़रा बनके रह जाए यह मालिकाना हकोग खत्म करते हैं इनके शुक्रियां